Good morning student, welcome to my channel. बेटा आज डेट है ट्वेंटी थ्री सितंबर और आपकी मैथमेटिक्स की वर्कशीट आई है, worksheet number thirty five class ninth की। तो आज देखते हैं क्या दिया है वर्कशीट में। दिया है एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी के बारे में। प्रोबेबिलिटी के बारे में तो आप सभी ने पढ़ा है, तो चलिए देखते हैं। आपको सबसे पहले एक यही फॉर्मूला जो प्रोबेबिलिटी में लर्न होना ही चाहिए, number of cases fair favourable to event E upon में टोटल नंबर ऑफ केसेस। ठीक है, अब देखिए ये एक एग्जांपल दिया हुआ है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एग्जांपल इसे समझते हैं। ट्वेंटी फोर हंड्रेड फैमिलीज़ का सर्वे किया गया है जिसमें उनकी सैलरी और व्हीकल पर फैमिली दिया हुआ है। जिसकी salary less than seven hundred है ऐसे फैमिली ज़ीरो फैमिली है, जिनके एक भी व्हीकल नहीं है ऐसी फैमिली दस है, जिनके पास वन व्हीकल है एक सौ साठ फैमिली है, जिनके पास टू व्हीकल है पच्चीस फैमिली है, जिनके पास थ्री व्हीकल है एक भी फैमिली नहीं है। ये आप ऐसे आराम से देख सकते हैं, यहाँ से सैलरी और यहाँ से व्हीकल। ठीक है बेटा, तो सबसे फर्स्ट देखते हैं earning rupees ten one thousand to sorry ten thousand to thirteen thousand per month, exactly two vehicle, two vehicle वाला देखना है। ठीक है, टेन से थर्टीन थाउजेंड वाली ये लाइन है और टू व्हीकल ये है, तो ये हो गया आपका ट्वेंटी नाइन। तो ऊपर आप ट्वेंटी नाइन लिखेंगे और ऊपर टोटल फैमिली कितनी है ट्वेंटी फोर हंड्रेड, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आप आराम से कर सकते हैं। बी देख लेते हैं, अर्निंग रुपीज़ सिक्स हंड्रेड और more per month and growing exactly one vehicle, sixteen thousand और मोर ये, और एग्जैक्टली वन व्हीकल कितना है ये फाइव सेवेंटी नाइन, तो ये आ, आ गया आपका फाइव सेवेंटी नाइन अपॉन में twenty four hundred, cancel out करके one ninety three upon eight hundred. ठीक है बच्चे, चलिए एग्जाम्पल सेकंड देखते हैं। पांच बैग हैं जिसमें फिफ्टी सीड्स रखे हैं जर्मिनेट करने के लिए, बीस दिन बाद देखते हैं जर्मिनेशन। तो एक जो फर्स्ट बैग है उसमें फोर्टी सीड्स जर्मिनेट हुए हैं, सेकंड में फोर्टी एट जर्मिनेट हुए हैं, ये ऐसे दिया हुआ है। Find the probability of E selecting a bag having at least forty germinated seed, कम से कम जिसमें चालीस जर्मिनेटेड सीड हों, ऐसे कितने आ, कितने बैग हैं। तो अब आप देखिए यहाँ आंसर दिया है, you can see from the table bag number one two three four, जो चार बैग हैं one two three four sorry one two three and five have forty और मोर देन फोर्टी। देखिए जो आपका बैग नंबर फोर है ये लेस देन फोर्टी है तो इसको काउंट नहीं करेंगे। तो ये कितने बैग हो गए? चार हो गए तो ऊपर फोर आएगा और टोटल कितने बैग हैं? फाइव तो नीचे टोटल नंबर आते हैं तो फोर अपॉन में फाइव। ये एक एक्टिविटी है, इसमें आपको अपने नेबर्स का आपको पता करना है कि कितने लोग हैं जो स्पेक्टिकल्स लगाते हैं। <clears throat> फिर जो 25 साल से कम एज के हैं, उनके आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है। ये आप खुद कर लीजिएगा। अब क्वेश्चंस देखते हैं हम। In a cricket match a batsman hits a boundary eight times out of forty balls he played. एक बैट्समैन है जो चालीस बॉलों पे आठ बार उसने चौके लगाए, ठीक है, बाउंड्री तो एट टाइम्स लगाए। तो अब उसने चालीस बॉल में से आठ बॉलों पे तो उसने चौके लगा दिए। अब कितनी बॉल बच गई जिस पे उन्होंने कुछ रन नहीं बनाए? तो फोर्टी में से एट माइनस कर देंगे, thirty eight ball. Find the probability that he did not hit a boundary. तो अब ये देखिए इसे कैसे करेंगे, मैंने नीचे सॉल्व किया हुआ है। Number of times the batsman hit a boundary is equal to eight, total number of balls is equal to forty, number of times that he does not hit a boundary कितना हुआ, forty minus eight is equal to thirty two. तो अब हमें प्रोबेबिलिटी इसी की निकालनी थी इसकी, तो थर्टी टू अपॉन में टोटल कितनी बॉल थी, फोर्टी, कैंसिल आउट करोगे four by five, zero point eight, ठीक है। इसके बाद में second question, from the table given in example two find the probability. आपको ये वाली टेबल यूज़ करनी है जो हमने एग्जाम्पल में पढ़ी है। फाइंड द प्रोबेबिलिटी, क्या प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है? फर्स्ट में more than forty, more than forty मतलब फोर्टी एट भी more than forty, forty two और फोर्टी वन। तो कितने कितने बैग्स हैं? तीन। टोटल कितने थे? फाइव, तो थ्री बाय फाइव यहाँ से आप देख लीजिएगा। टोटल बैग फाइव और ये three by five zero point six, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्या है? फोर्टी नाइन। अब आप यहाँ टेबल में देखिए, यहाँ कहीं फोर्टी नाइन सीड्स जर्मिनेट हो रहे हैं, नहीं हो रहे, तो ज़ीरो। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे zero point five is equal to zero. I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।